बच्पन में रामेशरों में में और मेरे दोस्त विद्याले से पेदल गर वापस आया करते थे हम रोज गाओं के तालाब के किनारे थोड़े देर रुपते मेरे दोस्त तालाब के लहराती सते पर कंकड फेकने का प्यास करते और मैं बेटा सारस और समूदरी बक्षयों को आकाश में उडान बरते देखता उनके उडान देखते हुए मैं पविशे के सपनों में खो जाता था जैसे जैसे मैं बड़ा हुआ मुझे अपना लक्ष इस पष्ट दिखाई देने लगा एक चीज और मेरी समझ में आ गई थी कि मेरी समझ में आ गया था कि अपने सपने सच करने के लिए मुझे इंजिनिरिंग के पढ़ाई करने होगी मदरास इंस्टिट आप टेकनलोजी तकनिकी हध्यन के लिए तक्षिन भारत का सबसे अच्छा सा इंस्तान था मैंने बड़ी मैनत से पढ़ाई करके स्कोलर्शिप हासिल किये थी ताकि मैं इस संस्तान में बढ़ सकूँ उस दिन मुझे अपना लक्ष और भी साप दिखाई देने लगा जब मैंने MIT में कदम रखा MIT के परिसर में दो बड़े विमान परदोशन के लिए रखे गए थे मुझे अच्छी तरह याद है कि बाकी चात्रों के चात्रावास में चलाए जाने के काफी देर बाद तक भी मैं विमानों के पास बेठा रहता था इनके निर्मान और डिजाइन ने मेरा मन मोह लिया था और मेरे मन में भी किसी दिन ऐसा है विमान बनाने का सपना जागने लगा था इंजिनिरिंग के पड़ाई के दोरान आखिरी परोजेक्ट के लिए मुझे कक्षा के चार और साथियों के साथ मिलकर एक फाइटर जेट विमान की डिजाइन बनाने के लिए कहा गया था हमने काम आपस में बाट लेया था लेकिन एक दिन मेरे काम की परगति की जानकारी लेने के बाद हमारे अवद्यापक ने मुझसे कहा अबधुल मैं तुम्हारी कारिय योजना से सचमुष निराश हुआ हूँ मैंने तुमसे कहीं बेतर काम की अप्यक्षा की थी मैंने उन्हें कहीं कारण बताई लेकिन उन्होंने मेरी एक न सुने आकिर मैंने विंति की सर मुझे एक पाइने का समय दीजे मुझे विश्वास है कि मैं बेतर डिजाइन मना लूँगा उन्होंने मुझे पर नजर डाली और बोले देखो नो जवान मैं तुम्हें तीन दिन दे रहा हूं अगर सुम्वार की सुबह तुमने मुझे इससे बेतर डिजाइन नहीं दिखाया तो श अगली सुबह पस घंडा बर आराम किया जरासा कुछ मुझ में डाला और फिर काम में जुट गया अविवार की सुबह में काम खतम करी रहा था कि अचानक मुझे लगा जिसे मेरे पीचे कोई खड़ा है मुड कर देखा तो पाया मेरे अध्यापक जी मेरे ट्रॉइंग को बड़े ध्यान से देख रहे थे मेरे काम को अच्छी तरे जाचने के बाद उन्होंने मेरी पीट थप थपाई और बोले मैं जानता था कि काम पूरा करने के लिए बहुत कम समय देकर मैंने तुम पर दबाव डाला है लेकिन मैंने कभी उमीद नहीं की थी कि तुम इतना बढ़िया काम करके दिखा होगे अध्यापक जी की बात सुनकर मुझे इतनी रहात और कुशी मिली कि मैं भूली गया था कि पिछले तीन दिनों में मैं खाना सोना सब भूल कर काम में जुटा रहा था ना सिर्फ मेरी स्कोलर्शिप जारी रही बलकि मदरास इंस्टिट्यूट ओप टेकनलोजी की परिक्षा भी मैंने बहुत अच्छेंकों से पास की मैं विमान का डिजाइन बनाने का अपना लक्च पाने में सफल रहा था और अब और विमान उड़ाने के अपने सपने के भी बहुत करीब आ गया था मैं सोचकर ही उला से भर उड़ता था कि ये पचपन में देके समुदरी पक्षों की तरह मैं भी जल्दी आकाश में उड़ान बर पाऊंगा